भाइयों नमस्कार। भाइयों, आज मैं ऐसे किसान भाई के पास आया हूं जिन्होंने जैविक विधि से इतना शानदार गन्ना कर रखा है, बहुत ज़बरदस्त। देखो, वीडियो तो मैंने भी बहुत से किसान भाइयों की बना ली और बना रहा हूं, लेकिन जैविक विधि से जो ज़बरदस्त गन्ना कर रखा है वो इन्हीं किसान भाई ने कर रखा है। और ये आपको वीडियो में सारी जानकारी देंगे कि जैविक विधि से कैसे गन्ना करा। और इनके पास कई नई गन्ना वैरायटी हैं जो बहुत ही शानदार कर रखी हैं इन्होंने। और एक बात हो रहा है कि जैविक विधि से इन्होंने जो गन्ना कर रखा है उसमें कोई रोग नहीं है, पहली बात तो यह है। और जैविक विधि से गन्ना करने में लागत कम आई और आमदनी बढ़ी, क्योंकि इनका गन्ना ऐसा है, ऐसा आस पड़ोस में भी नहीं है इनके। तो इनसे सारी जानकारी लेंगे कि कैसे इन्होंने और क्यों जैविक पर आए, कैसे ये गन्ना करा। हाँ भाई, अपना परिचय बता दीजिए पहले।
मेरा नाम अरुण कुमार, गांव सहेलिया, तहसील हसनपुर, जिला अमरोहा, यूपी से रहने वाला हूं।
अच्छा, एक जानकारी दो आप, आपकी गन्ना बुआई कब की है ये?
हमारे साहब गन्ना बुआई है अक्टूबर की, दस अक्टूबर।
अच्छा, एक सिंपल विधि से है या trench?
सिंपल विधि से है और साहब पूरे लेजर खोल खोल के जद बोई है लगभग पौने तीन फीट पर सिंगल खूड़।
हाँ। अच्छा अच्छा, ये बताओ आप, आप ये बता रहे हैं कि ये आपने जैविक विधि से करा, तो जब आपने गन्ने की बुआई की तो आपने क्या डाला?
हाँ जी। हाँ। गन्ने की बुवाई पे साहब हमने घोड़ी का गला हुआ छः महीने पुराना सड़ा हुआ खाद लिया, उसमें अपने जैविक नुक्ते डाले,
हाँ, जैविक नुक्ते क्या क्या, सही विस्तार बताएं बिल्कुल।
जैसे सरसों की खल भेने के बाद में सड़ाई उसे चौबीस घंटे तक, फिर उसको जो है घोड़ी वाले खाद में रिला दिया।
जी। जी।
और साहब पीपल के नीचे की मिट्टी, और साहब डाइकोडर्मा, और राख होती है ये चूल्हे वाली उपलों की राख, ये मिलाई, और गायों का गौमूत्र इकट्ठा करके उसे कई बार रिलाया तो पंद्रह बीस दिन छाँव में हमने पड़ा रहने दिया।
हाँ। जी। हाँ हाँ। अच्छा। जी। हाँ।
बस यही सिस्टम जो है हमने गन्ना बोने के बाद में गोल गोल और ओढ़ दिया, जैसे एन पी के या वैसे डालते हैं अपन।
हाँ। खाद डालते हैं, ऐसे ही हो रहा तुमने।
हाँ, और ओढ़ने के बाद में पाँव फेर दिया, पाँव फेर का पानी छोड़ दिया,
अच्छा, सुक्के में बुआई की थी।
सूखे में बुआई की थी।
अच्छा, पहले गन्ने की हाइट दिखाओ आप, लंबाई।
गन्ने की तो बहुत लंबाई है साहब,
ये देख लो भाइयों, गन्ने की लंबाई। गन्ना क्या बिल्कुल तूफान है। अच्छा, कौन सी गन्ना वैरायटी है ये?
ये है पीवी पिचानवे।
अच्छा, जैसे आपके लिए पी पिचानवे बिल्कुल ऐसा खड़ा कर रखा है जैसा किला हो, क्योंकि बहुत हाइट है, कम से कम पंद्रह सोलह फीट हाइट तो आप मान के ही चलो।
हाँ। हाँ,
अच्छा, गन्ने की मोटाई भी काफ़ी है।
मोटाई बहुत काफ़ी है देखो साहब।
अच्छा, और गन्ने भी काफ़ी हैं एक मेड़े में, है ना?
हम्म,
ये देखिए भाइयों, गन्ने की मोटाई भी काफ़ी है और गन्ने की हाइट भी काफ़ी है और गन्ने पर अंगोला भी काफ़ी है। ये बताओ आप।
बहुत वैरायटियाँ हमारे पास और हर वैरायटी बढ़िया ज़बरदस्त चल रही है, कोई वैरायटी ऐसी नहीं है, कुछ वैरायटियाँ जो डाउन चल रही हैं, क्यों हमारी जो ज़मीन है वो बिल्कुल रेतीली ज़मीन है, भूड़ जिसे कहते हैं गर्रा रेत बिल्कुल।
अच्छे के हाँ जी जी। भूड हाँ। अच्छा यहाँ भी आपने गन्ना तूफ़ान कर दिया बिल्कुल।
मतलब हाँ जी, जैविक का ही सिस्टम बहुत टॉप है।
अच्छा हाँ
जैविक की खेती हमें पसंद आई, हर साल ज़्यादा लागत देते थे, तमाम एन पी के, तमाम फटेरा, तमाम कोराजन।
हाँ। हाँ हाँ
तो हमारे मिलने वालों ने बताया, बोले एक बीघे में इस्तेमाल करके देखो।
हाँ।
पिछले साल एक बीघे में इस्तेमाल किया, जो अंग्रेजी दवाई का गन्ना था वो बिल्कुल ख़त्म, उसमें सारा गन्ने में टॉप बोरर रेड रोड लग गया।
हाँ
जो हमसे से जैविक करा था हमने, उसके रिजल्ट बहुत टॉप लगे हमने।
हाँ।
तो इस वजह से कम लागत पे आपका देख रहे हैं हम, क्या हमें तो बीज तैयार करना था, मैं कि कितना बढ़ सके है।
हम्म। हाँ सही बात है। हाँ।
तो इस वजह से हमें बढ़िया लगा जैविक का सिस्टम, और टोटल हम जैविक ही करेंगे।
अच्छा तो पहला खाद दिया आपने, यूरिया दिया इसमें?
हम्म। यूरिया साहब हमने जो है बेकार कही जावे, बगैर यूरिया गन्ना नहीं होने का, दो दो या तीन चार किलो तक की बीघे की जो है हल्का छींटा मार के पानी दे दे थे बस।
हाँ। हाँ। अच्छा और दवाई कोई नहीं?
हाँ। दवाई लगाई हमने,
हाँ।
जैसे क्या ये होती है इफ्को वालों का तुम्हारा ये आता है, सागरी का है, और ये जो आती हैं जैविक वाली बोतलें, क्या बोले हैं,
सागरी का। हाँ। हाँ कई आती हैं, ट्राइकोडर्मा भी लगाया तुमने?
हाँ डाइकोडर्मा लगाया। हाँ
अच्छा एक बात बताओ, जैसे आपने जैविक पर आए, जैविक आपको पसंद आया, गन्ना भी पैदावार भी लाजवाब है, कोई रोग भी नहीं है, तो किसानों को आप क्या कहना चाहेंगे कि जैविक पर कि, किस तरीके से आए?
हाँ। हम्म हाँ।
शुरू से ही पहले नंबर पर ही टॉप गेयर लगा दें?
किसान ना टॉप गियर ना लगाएं, कहने का मतलब यो है क्या जो जैसे जैविक पे आना है तो खाली जैविक से तो होगा नहीं, हल्की माड़ी अंग्रेजी दवाई ज़रूर लगाओ, बस जिसका रिजल्ट ज़्यादा लंबा ना हो, वह हल्का माड़ा जैसे रोग आ रहा है, पता है रोग आने से पहले ही हल्का सा लगा ले, पर जैविक लगाने के बाद में रोग बहुत कम आएगा
हाँ। हाँ उसे ही तो मैं कह रहा हूँ। हाँ। हाँ। अच्छा यही तो मैं कह रहा हूँ, जैसा जैविक पर आए टॉप गियर मैंने इसलिए कही, जैसे जैविक खेती करनी चालू करी तो उसमें टोटल ही जैविक करने लगते हैं किसान शुरू से ही।
ना उसमें।
पहले करा रासायनिक और एकदम से टोटल फिर जैविक पर।
हाँ इसके अंदर इतने जीवाणु बनाता है ये, मतलब अगर वो जैविक खाद तैयार करने के बाद में, जैसे कि तुम सरसों की खली ले लो, सरसों की खली के अंदर कोई भी पोषक तत्व ऐसा नहीं है जो नहीं होता हो।
जैविक हाँ हाँ। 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 हाँ गन्ने के लिए जरूरी है जो।
गन्ने के लिए या हर फसल के लिए बहुत ज़रूरी है।
हाँ।
इसमें जो है magnesium, potash and nitrogen, sulphur, आयरन, बोरान, लोहान, हर चीज़ की मात्रा होती है इसमें।
हाँ सल्फर सब है।
तो
अच्छा चलो अब ये जानकारी तो दे दिया आपने, थोड़ा सा और गन्ना वैरायटी दिखाओ आपने।
गन्ना वैरायटी देख सकते हैं आप। और साहब ये है हमारी ये पी वी पचानवे है और साहब ये है सोलह दो सौ दो गन्ना वैरायटी।
हाँ। सोलह दो सौ दो।
हाँ। सोलह दो सौ दो।
अच्छा एक जानकारी दो।
हाँ।
जितने भी गन्ना वैरायटी आपके साथ टॉप हैं, थोड़े इसमें कौन सी पसंद आ रही है आपको?
हाँ। हमें जो आ रही है, हमें सोलह दो सौ दो भी बढ़िया है, सोलह दो सौ एक भी बढ़िया है, पी वी पचानवे है, छियासी ज़ीरो बत्तीस है।
और ये पी अच्छा ये कहते हैं कि अट्ठानवे ज़ीरो चौदह है कि लंबाई बहुत है।
हाँ। हाँ लंबाई बहुत है, वो तो बिल्कुल उसके तो कोई लागत लगाने की ज़रूरत ही नहीं है भाई।
आपके पास है वो? दिखाओ उसे थोड़ा सा।
है वो भी है हमारे पास, आ जाओ।
क्योंकि अट्ठानवे ज़ीरो चौदह की बहुत बड़ाई सुनी है मैंने। ये देखिए भाइयों, वीडियो में इसलिए रोक नहीं रहा हूँ कि तुम्हें शहरी जानकारी मिले, क्योंकि कुछ किसान भाई कहते हैं कि एक ही जगह से खड़ा होकर दिखा देते हो। बिल्कुल टोटल देखिए, बिल्कुल लाइव। गन्ना क्या साहब खिलाई है बिल्कुल, वो भी बिल्कुल जैविक विधि से। ओहो हो लाजवाब। हाँ दिखाओ।
नीचे बैठ के देखो, अट्ठानवे ज़ीरो चौदह।
साहब रिकॉर्ड करना ये तो तुम्हारा।
तमाम नहीं है साहब।
लाजवाब गन्ना। अच्छा इसकी हाइट कितनी लग रही तुम्हें? क्योंकि इस लब देख लो, इस लब भी मैंने हाथ ऊपर खड़ा करके
इसकी हाइट इसकी हाइट लगभग अठारह बीस फीट होगी मैं अंगोले के।
मैं अंगोले के अट्ठारह से बीस फीट।
हाँ।
अच्छा ये जानकारी दो, मेरे, मैं अपना बताऊँ कि अट्ठानवे ज़ीरो चौदह से हाइट किसी भी गन्ने की ज़्यादा नहीं है, या नहीं?
हाँ। अट्ठानवे ज़ीरो चौदह तो ये तो तूफ़ान मेल है, बड़ा बहुत है।
हाँ अच्छा।
ऐसे तो वैरायटियाँ बहुत बहुत भी होती हैं, आठ हज़ार पाँच है, बहुत हैं, पर वो नहीं बोई हमने।
हाँ हाँ क्योंकि इसमें की लंबाई भी काफ़ी है।
उसमें फाइबर की मात्रा ज़्यादा है।
थोड़ा सा इसकी मोटाई तो कम है, लेकिन लंबाई बहुत ज़्यादा है।
लंबाई बहुत ज़्यादा है, इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है हमारे मिलों में यहाँ, ज़्यादा डिमांड है इसकी।
हाँ सब अल्ली में ही जाता है ये।
हाँ और कोलू वाले भी इसकी बैसाख की नौलक लेनी शुरू कर दें शुरू से ही।
अच्छा
मिल उसके रेट ही, पेड़ी के रेट ही, कोई दिक्कत नहीं।
कोई दिक्कत नहीं आती।
इस
अच्छा और कौन सी गन्ना वैरायटी है आप पर?
और है हमारे पास
एक महाराष्ट्र की भी तो बता रहे थे वो।
छियासी ज़ीरो बत्तीस, छियासी ज़ीरो बत्तीस भी है।
हाँ वो दिखाओ। ये कौन सी गन्ना वैरायटी है?
ये है छियासी ज़ीरो बत्तीस।
अच्छा कहाँ की है ये?
महाराष्ट्र की वैरायटी है। महाराष्ट्र में इसे मास्टर केन के नाम से जाना जाता है।
हाँ
जैसे यूपी में किसानों के लिए ज़ीरो दो सौ अड़तीस सिद्ध हुई, ऐसे ये महाराष्ट्र में आतंक उठा रही है।
हाँ अड़तीस।
बहुत तकड़ी, बहुत ज़बरदस्त वैरायटी है। अड़तीस से ऊपर की वैरायटी है ये।
अच्छा गन्ने की मोटाई बहुत काफ़ी है साहब इसकी, है ना?
हम्म बहुत मोटा ही है, देखो।
और गन्ने में अच्छा ये आपका गन्ना गिर कैसा गया?
गिर गया जब दो बार बंधने के बाद भी क्या करा जा।
हाँ रुका नहीं।
रेतीला जंगल है, मगी ढहने की ना। हवा चली, बारिश हुई, गिर गया।
अच्छा जैसे आपका जंगल रेतीला है ये, मिट्टी रेतीली है, गन्ने ने इसका और नहीं मानना कि रेतीला है तो हल्का होगा, तकड़ा ही होया साहब।
हैं। हाँ और वेराइटी जैविक का असर भी है, कुछ भूड़ का वैसे भी है, क्यों?
ये जैविक का ही होया सर, है ना?
और जो भूड़ के जंगल में ज़्यादा वैरायटी जो है, जो जैसे चौदह दो सौ एक है या तेरह दो सौ पैंतीस है, या जो है तुम्हारा पंद्रह ज़ीरो तेईस है या एक सौ अठारह है, ये दम देने वाली वैरायटी है नहीं है।
हाँ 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 हाँ। पंद्रह ज़ीरो तेईस। हाँ। हाँ ना सही बात है आपकी।
मिलों को क्या चाहिए? मिलों को चाहिए रिकवरी, किसान को क्या चाहिए? गन्ना।
हाँ। कुल मिला के बात यह है, आपको ये गन्ना वैरायटी अच्छी लगी।
हम्म।
तो अच्छा एक चीज़ और बताओ। चौदह दो सौ एक हुई, पंद्रह तेरह दो सौ पैंतीस हुई या पंद्रह ज़ीरो तेईस, उनमें वो वैरायटी आपको पसंद नहीं आई है?
हाँ।
और ये जो है अट्ठानवे ज़ीरो चौदह, ये पी वी पचानवे, ये आपको पसंद आ रही हैं।
हाँ।
अगर किसान भाई जैविक पर आना चाहें तो ये गन्ना वैरायटी अच्छी हो जाएँगी।
अच्छी होंगी, कम लागत पे, और वैसे भी जो है ज़्यादा चलने वाली वैरायटी है ये।
हाँ। हाँ।
तमाम ढया पड़ा, देखो इधर देखो इधर देखो।
ये देखिए भाइयों, कितना शानदार गन्ना है, लाजवाब। इनका गन्ना गिर गया और गिरने के बावजूद भी बढ़ रहा है गन्ना। और गन्ने की हाइट तो मैंने अभी तक अट्ठानवे ज़ीरो चौदह के मुकाबले की गन्ने की हाइट नहीं देखी। तो अच्छा ये और जानकारी दे दो एक छोटी सी कि अगर किसी कारणवश गन्ने में रोग आ गया तो आप क्या करते हो जैविक से निदान?
हाँ।
यार हाँ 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 हाँ
पहली बात तो आने का ही नहीं, अगर आ जाएगा जैविक से, अगर छोटा गन्ना है तो उस पर क्या करेंगे? जैविक के लिए जैसे तुम्हारा नीम है, नीम की चटनी बनाएँगे, प्याज की बनाएँगे, अदरक की बनाएँगे, मिर्च की बनाएँगे और लहसुन की।
हाँ हाँ हाँ
इन्हें करने के बाद में छान लेंगे कपड़े से, फिर उसे जो है एक गिलास एक टंकी में डाल के आराम से स्प्रे मार दो एक बीघे में, छोटा गन्ना तो रोग खत्म है, आने का नहीं।
हाँ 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 रोग खत्म हो जाएगा और फिर बात को आने का ही नहीं।
पहली बात तो जैविक से आने का नहीं, जो रोग आता है ज़्यादा रसायन लगाने से या जो है ज़्यादा दवाई लगाने के बाद,
हाँ सही बात है। हाँ हाँ उससे रोग आते हैं।
उससे ज़्यादा यूरिया लगा दो तुम, यूरिया से तो एकदम सड़ंदा फैलेगा गन्ने में, वो तो कहीं को निकलेगा ही।
हाँ हाँ ना सही बात है। तो भाइयों देख लो वीडियो आपको कैसी लगी और जैविक खेती से ही इतना दमदार गन्ना कर रखा है और इतनी हाइट वाला लंबा गन्ना अट्ठानवे ज़ीरो चौदह के बराबर मैंने नहीं देखा अभी तक। तो वीडियो आपको कैसी लगी लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और ये भी बताएँ कि आप जैविक खेती करते हैं तो आपने कितना गन्ना उत्पादन लिया। ठीक है भाइयों, नमस्कार।